माँ रेणुका जमदग्नि ऋषि की पत्नी थी। माता रेणुका के पाँच पुत्र थे, जिनके नाम रुमनवान, सुषेन, वसु, विश्ववसु एवं परशुराम। परशुराम जी तो भगवान विष्णु विष्णु जी के अवतार माने जाते हैं। एक बार परशुराम जी ने अपने ही माता रेणुका की हत्या कर दी थी। उनके बारे में एक कथा प्रचलित है। रेणुका माता प्रतिदिन नदी से पानी भरकर लाया करती थी। इसके बाद जमदग्नि ऋषि स्नान करने के लिए जाते थे। स्नान हो जाने के बाद शिव जी की पूजा अर्चना करते थे। एक दिन माता रेणुका को पानी लाते समय देर हो गई। तभी जमदग्नि ऋषि को यह आभास हुआ कि उनका ब्राह्मणत्व समाप्त हो गया है। आभास होने पर उन्होंने अपने पुत्रों को आदेश दिया कि अपने माता का सिर तत्काल काट दो, किंतु उन सभी में से उनके चार पुत्रों ने अपने पिता के इस आदेश का पालन नहीं किया। किंतु परशुराम जी ने अपने पिता की आज्ञा का पालन करते हुए अपनी ही माता रेणुका का सिर काट दिया। इस प्रकार पिता की आज्ञा का पालन करने पर उनके पिता ने उनसे बहुत प्रसन्न हुए और संतुष्ट हुए और उन्होंने पुत्र परशुराम को वरदान मांगने को कहा। परशुराम जी ने तीन वरदान मांगे। एक, माता को पुनर्जीवित कर दो। दूसरा, उन्हें अपने मृत होने की स्मृति न रहे। और तीसरा, सभी भ्राता चेतना युक्त हो जाए। इस वरदान को देते हुए उनके पिता ने उनसे कहा कि एक वरदान पूरा नहीं हो सकता। मैं तुम्हारी माता रेणुका को जीवित नहीं कर सकता हूँ, यह प्रकृति के नियम के विरुद्ध है। किंतु 21 दिन के भीतर तुम्हारी माता रेणुका तुमको दर्शन देगी। माता रेणुका का मंदिर मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में समीप छैगांव देवी में है। मान्यता है कि यहाँ चैत्र मास शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी के दिन माता रेणुका स्वयं प्रकट होती है। इस दिन माता रेणुका की प्रतिमा एक फीट की हो जाती है। इस दिन माता रेणुका के दर्शन करने का बड़ा ही महत्व होता है। इस दिन इस मंदिर के में असंख्य भक्तगण अपनी मनोकामना को लेकर रेणुका माता के दरबार आते हैं। कहा जाता है कि आज से 500 वर्ष पहले माता रेणुका की प्रतिमा इस मंदिर में स्वयं ही प्रकट हुई थी। इस मंदिर में माता रेणुका के साथ साथ माता बीजासन, माता हिंगलाज, माता शीतला और माता खांकली इन सभी की प्रतिमा भी स्थापित है। यहाँ स्थित बावड़ी के पानी से स्नान करने पर सभी शारीरिक कष्ट दूर हो जाते हैं। इस मंदिर की ऐसी मान्यता है कि माता रेणुका को जल से स्नान कराने के बाद वह जल किसी भी रोगी को जल लगाया जाता है तो वह रोगी ठीक हो जाता है। इसी आस्था के चलते यहाँ पर अनेक भक्तगण आते हैं और अपने रोगों से मुक्ति पाते हैं। इसीलिए यह मंदिर लाखों भक्तों के आस्था का केंद्र बना हुआ है। माता के चमत्कारों को लेकर कई कथाएँ प्रचलित हैं। स्थानीय लोग बताते हैं कि एक बार मंदिर में तीन चोर घुसे और कलश चुरा लिया। वे कुछ ही दूर पहुँचे थे कि माता के प्रताप से तीनों पत्थर में बन गए। इनमें से एक के चोर, एक चोर के सिर पर कलश रखा गया है।
स्थानीय लोगों का यह भी कहना है कि यहाँ पर छह देवियाँ एक साथ प्रकट हुई थी, इसीलिए इस गांव का नाम छह गांव देवी है। अब यहाँ पर केवल पांच ही देवी है की प्रतिमाएं हैं। माता भवानी यहाँ से चल चली गई है। गांव के लोगों का यह भी कहना है कि माता ने अभी तक अनेक चमत्कार दिखाए हैं। यहाँ की माता, इस माता की पिंडी से कुमकुम निकलता है या फिर कभी कभी मंदिर की घंटियाँ अपने आप बजने लगती है। गांव के लोगों का ऐसा मानना है कि यहाँ यह होना माता का कोई शुभ संकेत होता है। ऐसा माना जाता है कि जो भी जातक इस दिन सच्चे मन से माता रेणुका के दर्शन एवं उनकी आराधना करता है, उसकी सभी मनोकामना को माता रेणुका पूर्ण करती है।
इसी तरह की जानकारी और जानने के लिए हमारे चैनल पर बने रहे and don't forget to subscribe my channel all in one.